नेक्स्ट कुश्चन दोजा सोला नीट का सवाल है कुश्चन सेज एट फाट हाइट फॉम दा सर्फेस ऑफ एर्थ दा ग्रेविटेशन पोटेंशल एंड दे वेल्यू ऑफ स्मॉल जी आर माइनस 5.4 इंटो 10 वी पाफ सेवन जूल पर किलोग्राम और अपने को सजेस्ट किया हुआ है टेक रेडियस ऑफ एर्थ है 6400 किलोमेटर और चार ओप्शन दिये हुए 1400, 2000 या फिर 2600 या फिर 1600 किलोमेटर सिंपल सवाल है लेकिन इसके लिए आपको फॉमले आद होने होएंगे अगर यह अपना प्लैनेट एर्थ है रेडियस इसका रे है लेट अससे एर्थ सटेन हाइट एच पे जाके अगर हम यहाँ पे पोटेंशल की वैल्यू लिखेंगे इस लोकेशन पे तो पोटेंशल होएगा माइनस जी एम डिवाडिड बाइ चोटा आर विल बी इक्वाल टू आरी प्लस एच पोटेंशल होएगा यहीं पे जी की वैल्यू जो होएगी इस लोकेशन पे जब हम जी की वैल्यू लिखना चाहेंगे इस लोकेशन पे जी की वैल्यू होएगी माइनस जी एम डिवाडिड बाइ आर प्लस एच का होल स्कॉयर यह आपकी g की value होएगी now v और g की हमें value दी हुई अपने को h है जो के वो बताना है इन दोनों को अगर हम divide कर दें so we can get rid of gm so हम कह सकते हैं कि v divided by g that will be equal to minus gm divided by r plus h multiplied by this will be equal to r plus h का square divided by gm so gm gm will cancel और एक r e plus h भी cancel हो जाएगा which implies v divided by g is equal to r plus h इस h की value हमें निकालना है v और g की value अपने को दी हुई है so अपने को यहाँ पर data put करना है तो v की value जो दी है that is 5.4 so this will be 5.4 into 10 to the power 7 divided by g की value 6 है that will be equal to 6400 plus h so इसे calculate करके अपने h की value आ जाएगी जब हम calculate करी लेता है so इसको और यह 6400 किलोमेटर है so 6400 into 10 to the power 3 plus h all right so this will be equal to left hand side हो जाएगा अपना 9000 multiplied by 10 to the power 3 will be equal to 6400 into 10 to the power 3 plus h so which implies h की value हो जाएगी 9000 minus 6400 that will be 2600 किलोमेटर so which means option number C 2600 2600 किलोमेटर will be the correct answer